नमस्कार, hi everyone, welcome back to my channel and I hope you all are doing fine. आज है संडे, संडे है अगेन वीडियो का डे और आज मैं बनाने वाली हूँ एक वन पीस ड्रेस। ये भी मैं अपनी सिस्टर के लिए बना रही हूँ। Diwali dress है जो कि साड़ी का यूज़ करके बनाने वाले हैं हम। और ये जो ड्रेस है ये इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट वाला ड्रेस है और इसमें दो पॉकेट्स भी दी हुई है, तो आप आराम से देखिए। ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी होने वाला है बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही बने रहिए मेरे चैनल पे। और चलिए फटाफट से वीडियो देखते हैं।
सो बॉक्स प्लीट का वन पीस बनाने के लिए अगेन हमने एक साड़ी का यूज़ किया है। ये साड़ी का जो प्रिंट है थोड़ा वर्ली प्रिंट है, बट इस मतलब इसको हम देखेंगे तो थोड़ा सा ये वेस्टर्न लुक देता है, इसलिए हम इसकी बॉक्स प्लीट की वो बना रहे हैं ड्रेस। तो सबसे पहले जैसे हमने लास्ट टाइम किया था वैसे हम चोली के लिए पल्ले के आगे बाईस तेईस इंच का आ, मतलब Fabric कट कर लेंगे। अब जितना रेस्ट Fabric बचा है, लेंथ हमारी 45 है, माइनस हम अपर लेंथ कर देंगे, 14 इसमें अपर लेंथ रहेगी। तो ये जो वन इंच है वो हम एक्स्ट्रा छोड़ देंगे नीचे के साइड पे, एंड then यहाँ से हम इसको ऐसे करके 14 माइनस कर देंगे। देखिए हाफ इंच एक्स्ट्रा लेके 13.5 पे मैंने मार्क कर दिया। अब बस इसी के उससे हम इसको स्ट्रेट कट कर लेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब इसको दोनों दो पार्ट में हम डिवाइड कर लेंगे क्योंकि हम इसमें पॉकेट लगाने वाले हैं। इसके बाद हम अस्तर को कट करेंगे। उसके लिए हमने दो फोल्ड रख लिया है अस्तर का एंड स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया है एंड अगेन वही 13.5 पे मार्क करेंगे एंड 45 लेंथ है प्लस वन इंच 46 पे मार्क करेंगे। जितना है उसी को हम यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद हम वेस्ट का है one fourth of waist plus two inch, thirty two waist है तो एट वन फोर्थ हो गया एंड टू इंच मार्जिन। अब इसको हम कट कर लेंगे। अब हम इसमें मार्क करेंगे फाइव इंच पे एंड वही फोर इंच का डाट के लिए मार्क कर लेंगे। हम इसमें एक नॉच लगा लेंगे सो that बाद में हमें पता चले। एंड यहाँ पे हम पॉकेट लगाने वाले हैं तो हमने यहाँ से फाइव इंच के नीचे पे सिक्स इंच का मार्क कर लिया है। यहाँ भी हम नॉच लगा लेंगे। अब देखिए इस टाइप से हमने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया एंड इसकी अपर की ड्राफ्टिंग सेम पहले वाले जैसी है जो कि मैं आई बटन में भी दे दूँगी। मैंने वही लेंथ प्लस वन इंच किया। शोल्डर्स हमारे फिफ्टीन है और यहाँ से मैंने हाफ ऑफ Shoulder करूँगी, वन इंच Shoulder डाउन होंगे। ये हुआ। अब मेरी सिस्टर को थोड़े से शोल्डर्स कम चाहिए तो हम इसको वन इंच माइनस कर देंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव हो जाएगा हाफ। एंड यहाँ से हम सेवन पॉइंट फाइव कर देंगे। अब इसको हम इसको ऐसे करके मार्क कर लेंगे। One fourth of chest plus one point five inch and ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ से हाफ इंच हम चोली को उठा देंगे। फोर इंच पे हम डाट लगाते हैं। ये मैं थोड़ा सा आपको स्पीड में दिखा रही हूँ। ये इस टाइप से हमने शोल्डर्स को ज्वाइन कर लिया।
नेक हमारा वही फोर इंच है, बैक नेक है और थ्री इंच ब्रॉड है। अब आप इसको कट कर लीजिए। ये हमारा फ्रंट कट हो गया। अब हम इसी के थ्रू बैक कट कर लेंगे। बैक में जिप के लिए हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे बस। ये हो गया डन। अब यहाँ से बैक का भी ढाई इंच का नेक हो जाएगा। अब देखिए जो बचा हुआ Fabric है इसको हम पल्ला इसमें यूज़ नहीं करने वाले हैं, सिर्फ प्रिंट ऊपर का बॉर्डर भी यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ जो छोटा प्रिंट है वो यूज़ करेंगे। तो ये यहाँ से मैंने इसका फ्रंट पार्ट निकाल लिया है इस टाइप से। अब हम यहाँ से बैक निकालेंगे। बैक के लिए मुझे थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो मैं उसमें जॉइंट लगा लूँगी शोल्डर्स पे। ये देखिए यहाँ से तो मैं इसमें जॉइंट लगा लूँगी। बैक से जिप के लिए हमने कट कर दिया और इतना हमने जॉइंट के लिए Fabric एक्स्ट्रा रख लिया है। अब हम सबसे पहले इसमें जो है बॉक्स प्लीट डालेंगे। उसके लिए मेरे को ये करना है, मैंने फोर इंच पे मार्क किया तो इसी टाइप से मैं तीन मार्क कर लूँगी फोर इंच पे। अब जो सेकंड वाला मार्क है मैं वहाँ से इस कपड़े को ऐसे करके उल्टा करूँगी इस टाइप से। एंड then अब हमको इसमें एक स्ट्रेट स्टिचिंग लगाना है। ये इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट हम इसमें बनाने वाले हैं। ये देखिए फोर इंच पे फिर से हमने मार्क कर लिया एंड यहाँ से जो है हम वो थ्री इंच तक इसको पैक कर देंगे इस टाइप से। ये एक अंदाजे से लगाई हुई प्लीट्स हैं, वैसे भी ये सभी के लिए इतना ही आएगा। मैं थ्री इंच की एक बॉक्स प्लीट रखने वाली हूँ, इसलिए मैंने फोर इंच का गैप अंदर के साइड रखा है। ये देखिए इस टाइप से ये हो गया एक। अब हम थ्री इंच हमारी बॉक्स प्लीट का जो है ब्रॉडनेस होने वाला है, तो मैं यहाँ से थ्री इंच पे मार्क कर लूँगी। इस टाइप से मेरे को थ्री इंच पे मार्क कर लेना है। ये हुआ। एंड then मैं इस पर जो है इसके बाद अगेन फिर फोर इंच पे मार्क करने वाली हूँ। ये हुआ। अब हम इसी को वही फोर इंच से ऐसे करके फोल्ड करेंगे एंड इसमें हम थ्री इंच पे डार्ट जैसा स्टिचिंग लगा देंगे, डबल स्टिचिंग। ये हुआ। एंड अगेन हमने इसको ऐसे करके स्टिच कर लिया। ये देखिए हमारी दूसरी प्लीट भी रेडी है। अब अगेन हमें वही प्रोसेस करना है, थ्री इंच पे मार्क करेंगे एंड then again four inch पे मार्क करेंगे। फोर इंच से फोल्ड करके थ्री इंच का फिर से हम डबल डाट लगा देंगे, डबल स्टिचिंग वाला डाट लगा देंगे।
ये डन। ये देखिए मैंने सारी बना ली। अब देखिए मैं यहाँ से वेस्ट नाप लूँगी, ये अप्रॉक्स वही 18 इंच अभी आ रहा है, लेकिन हमारे पास Fabric बचा है तो मुझे इसको कुछ नहीं करना, एक बस मुझे बहुत छोटी सी बॉक्स प्लीट जैसा बनाना है सो that ये थोड़ा फिनिश दिखे। तो मैं ऐसे करके करूँगी। अब यहाँ पे कोई मेज़रमेंट नहीं चलेगा, ये एक अंदाज़न मैंने एक एक इंच का इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट बना लिया है। ये देखिए ये हमारी बॉक्स प्लीट्स रेडी है। ये हमारा बैक पार्ट है, ये देखिए। अब यहाँ से हम इसको ऐसे कर लेंगे, मतलब हाफ आजू बाजू सेंटर की सिलाई से हाफ आजू बाजू इस टाइप से इन पोल्स को हम स्टिच कर लेंगे। ये देखिए लाइक this, इस टाइप से। आप चाहे नॉर्मल बॉक्स प्लीट बना सकते हैं, लेकिन ये बॉक्स प्लीट्स और ज़्यादा अच्छी लगेंगी। ये देखिए अब हम इसको प्रॉपरली स्टिच कर लेंगे। ये प्रोसेस बहुत आराम से देखिएगा, इसलिए मैं इसको बहुत स्लो बता रही हूँ। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। ये देखिए इस टाइप से ये एक बॉक्स प्लीट एंड उसके ऊपर आप चढ़ा दीजिए, अगर एक्स्ट्रा है तो आप ओवरलैप करके स्टिच करते जाइए। ये देखिए इस टाइप से, ये थर्ड, ये देखिए इसी टाइप से हम सारी प्लीट्स को कम्प्लीटली इसमें स्टिच कर देंगे। ओवरलैप हो रही है होने दीजिए, नो प्रॉब्लम। ये डन। ये देखिए कितने अच्छे से प्लीट्स सुंदर सी लग रही हैं। ये देखिए पोल्स इसके बहुत अच्छे आ रहे हैं। ये हमारी पूरी कलियां हो गई हैं। अब यहाँ से मैं सेंटर लूँगी, ये मैंने एक सेंटर बना लिया है एंड मैं इसमें एक नॉच लगा दूँगी। मैंने इस तरीके से इस अपर के Fabric को कच्चा कर लिया है अस्तर के साथ एंड अब हम इसमें कमर पे प्लीट्स वाला पोर्शन लगाएंगे। तो ये मैंने मिड से रखा एंड जहाँ पे भी आ रहा है वहाँ से मैंने स्टिच करना स्टार्ट कर दिया एंड अब मैं इसको कंप्लीट स्टिच कर लूँगी, इसको जॉइन कर लूँगी अपर पार्ट के साथ। ये देखिए ये डन। अब ये देखिए ये इसका फ्रंट पार्ट एकदम फिनिश्ड है, प्रॉपर है। अब देखिए यहाँ से हमने ये मिड पॉइंट है, अब हमें को इसमें अस्तर लगाना। अस्तर में मैंने ऐसे करके डार्ट डाल लिया है और इसका जो मिड पॉइंट है वहाँ से मुझे इसको रखना है एंड ये भी जहाँ तक आ रहा है वहाँ तक स्टिच कर लेना है, क्योंकि जो आइट साइड से हमारा एक्स्ट्रा Fabric होगा उसको हम बाद में कट कर लेंगे। देखिए it's done. ये अगेन एकदम फिनिशिंग वाला ड्रेस हो रहा है। देखिए अब साइड में हमको लगाना है पॉकेट्स, तो ये हमने दो नॉचेस लगाए थे, तो हम बस इसको इसके साथ पहले स्टिच कर लेंगे कंप्लीट। इस टाइप से ये हो गया।
आप चाहे तो पॉकेट नहीं भी लगा सकते हैं, बट मेरी बहन को वो स्टाइल चाहिए था तो मैं इसमें पॉकेट भी लगा रही हूँ और इस बहाने आपको भी पॉकेट सीखने का मौका मिलेगा। ये मैंने पॉकेट कट की थी बारह इंच लंबाई में और चौड़ाई में छः इंच की। तो अब जहाँ से हमने फर्स्ट ऊपर वाला नॉच लगाया वहाँ से मैं ये पॉकेट को स्टिच करना स्टार्ट कर दूँगी और जहाँ मैंने 6 इंच पे एक दूसरा नॉच लगाया था वहाँ पे मैं इसको ख़त्म कर दूँगी। ये हुआ पॉकेट। अब हम इसमें टॉप सीम लगा लेंगे। जैसे हम इसमें पॉकेट लगा रहे हैं ऐसे ही हम कुर्ते में पॉकेट लगाएंगे। ये हमारा दूसरा वाला पार्ट है, इसको भी हमको पहले अस्तर और अपर पार्ट को अटैच करना होगा अच्छे से। ये हुआ एक्स्ट्रा Fabric मैंने कट कर दिया है और ये जो है पॉकेट्स, इसको जो नॉचेस हैं बस उतने उतने पोर्शन से हम इसको साथ में स्टिच करने वाले हैं। ये स्टिच हो गया। अब आप इसमें टॉप सीम दे दीजिए। सेम टू सेम प्रोसेस हम बैक पार्ट के आ, साथ करेंगे पॉकेट के लिए। ये देखिए कितने अच्छे से पॉकेट एक एक साइड का अटैच हो गया है। अब हम आते हैं बैक पार्ट पे। तो बैक पार्ट पे हम लगाने वाले हैं ज़िप। ज़िप के लिए जो हमारा मिड पॉइंट है वो इसमें ये आ रहा है, तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, 3 इंच पे मार्क करेंगे एंड ये देखिए, और हमें हमको इसको कट करना है, बट यहाँ पे हमारी स्टिचिंग ऑलरेडी लगी हुई है, तो मैं इसको पहले ये करूँगी कि पहले मैं इसके ऊपर एक टॉप सीम लगाऊंगी। उससे पहले मैंने ये अस्तर को भी 3 इंच से कट कर लिया है इस टाइप से। अब देखिए पहले मैं इसमें स्टिचिंग लगा दूंगी सो that ये जो मतलब इसमें हम बॉक्स प्लीट लगाई है वो ख़राब ना हो। ये हुआ। अब हम इसको कट कर देंगे। ये हमने इसको कट कर दिया। अब हमारे पास ये बैक पार्ट है, ऐसे डिवाइड है जिप के लिए, तो एक साइड का पार्ट इसमें इस साइड पे कर देंगे एंड दूसरे साइड का पार्ट हम दूसरे बैक पार्ट में कर देंगे। और इसी टाइप से हम जो दूसरा वाला पार्ट है उसको भी स्टिच कर लेंगे। ये देखिए इस टाइप से हमने दूसरा वाला पार्ट भी स्टिच कर लिया। अब ये देखिए पहले इसका आउटपुट देख लीजिए, ये फ्रंट पार्ट है एंड ये अब बैक पार्ट है। अब हम इसमें वही अस्तर रखेंगे, उल्टा अस्तर रखेंगे इस टाइप से एंड अस्तर को भी इसमें अच्छे से अटैच कर देंगे। ये दूसरा वाला पार्ट भी अटैच हो गया। अब ये देखिए बैक साइड से भी कितना फिनिश्ड है, जैसे फ्रंट से फिनिश है। अब जो ये जो कट है इसमें हम स्टिचिंग लगा लेंगे क्योंकि अब हमें इसमें ज़िप का प्रोसेस करना है।
हम इस दोनों पार्ट को अटैच कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए ये अटैच हो गया। अब हमने इसमें वही एक पट्टी ले ली है एंड इसको हम सबसे पहले ऐसे करके स्टिच कर लेंगे और इस पट्टी को हमको बाहर की साइड पलट देना है। तो ये देखिए इस टाइप से हमें एक फिनिश पट्टी मिलेगी। आप देखिए इसको बहुत आराम से देखिएगा, ये जो ज़िप है इसको मैं ऐसे करके उल्टा रखूँगी। पहले तो मैंने चेक कर लिया ज़िप सही है, मैंने इस ज़िप को ऐसे करके उल्टा रखा एंड इसको पॉइंट टू फाइव की मार्जिन से इसको इसके साथ स्टिच कर लिया है। देखिए ये हो गया। अब इसको सिंपली हमको इस टाइप से ऐसे करके फिनिश कर लेना है। अब ये जो पट्टी है इस पट्टी के ऊपर बस आपको ज़िप को ऐसे करके रखना है। ये हुआ, आपने आधे इंच का मार्जिन छोड़ा एंड आपने इसको रखा एंड इस पर सिर्फ और सिर्फ एक टॉप सीम लगाना है सो that zip आपको चुभेगी नहीं। उसके साथ साथ ये जो इसमें अंदर के साइड Fabric है वो भी अंदर के साइड छुप जाएगा। ये देखिए it's done. ये देखिए कितने अच्छे से फिनिश हो गया है बैक पार्ट। अब देखिए जो दूसरा साइड है उसमें हम पट्टी लगाने वाले हैं। जैसे हम ब्लाउज़ में हुक पट्टी लगाते हैं वैसे ही मैंने डबल करके इस पट्टी को इसमें स्टिच कर लूँगी। ये पट्टी स्टिच हो गई है। अब हम इसमें एक टॉप सीम लगा लेंगे। टॉप सीम लगाने से आपको पता ही है पट्टियाँ एकदम फिनिश हो जाती हैं इस टाइप से। ये डन। अब सिंपल है, ये देखिए इसको ऐसे करेंगे और यहाँ से हमको एक स्टिच लगाना है। बट स्टिच लगाने के पहले हम जो ये हुक वाली पट्टी है इसमें वन इंच से ऐसे करके पूरा मार्क कर लेंगे। अब मैंने इसको इसके ऊपर रखा, ये जो फ्लैप है उसको ऐसे ऊपर कर दिया एंड अब सिर्फ और सिर्फ हमको ज़िप को वन इंच पे जहाँ हमने मार्क किया है उसके ऊपर स्टिच करना है इस टाइप से। ये देखिए ये यहाँ तक आए हम एंड then हमने इस फ्लैप को चढ़ा दिया और अब हमने इसको फ्लैप के साथ स्टिच कर लिया। ये देखिए ज़िप हमारी फिनिश हो गई है, ज़िप लग गई है। ये देखिए बैक पार्ट हो गया, ये हो गया फ्रंट पार्ट, it's done. अब देखिए मैंने नेक फिनिश कर लिया पट्टी से, आर्म होल फिनिश कर लिए हैं। ये देखिए ये नेक है, ये आर्म होल्स हैं, ये पॉकेट्स हैं same to same back part पे। अब हम इसमें फिटिंग की मार्क कर लेंगे। वन फोर्थ ऑफ Chest, वैसे तो थर्टी सिक्स है बट ये थोड़ा loosing के साथ बना रहे तो thirty eight and thirty two waist है, तो नाइन पॉइंट फाइव एंड जो Waist है वो एट इंच पे स्टिचिंग लगाएंगे। ये देखिए इस टाइप से। अब आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है, यहाँ से हम स्टिच लगाते हुए यहाँ तक आए। अब आई पॉकेट की बारी, तो हम पॉकेट में इसमें कंटिन्यूटी में स्टिचिंग करते जाएंगे।
इस टाइप से हमने कंटिन्यू स्टिच कर दिया। ये देखिए ऐसे हुआ। एंड जो ये बॉटम पार्ट है इसको भी हम स्टिच कर लेंगे। ये हुआ डन। अब देखिए, अब यहाँ से 6 इंच पे हम एक मार्क करने वाले हैं जहाँ हमने नॉच लगाया था। अब हम सिर्फ और सिर्फ जो हमारा मेन है, मतलब ऊपर वाला घेर बॉक्स प्लीट वाला, उसको ही हम स्टिच करेंगे। तो हम ये दोनों जो अस्तर हैं ऊपर नीचे का, इसको अलग कर देंगे और यहाँ जहाँ पे हमने 6 इंच पे मार्क किया है वहाँ से हम लॉक करेंगे पहले तो स्टिचिंग से। ये देखिए, पहले आप वहाँ पे अच्छे से मशीन सेट करें। ये हुआ। एंड then अब इसको लॉक किया और इसको कंटिन्यू बॉटम तक हमको इसको स्टिच करते जाना है। ये इस टाइप से हमने बॉटम तक इसको कंप्लीट स्टिच कर दिया। अब ये जो पॉकेट है वो इस साइड से बची थी हमारी फिनिश करना, तो मैंने इस पर ऐसे करके डबल स्टिचिंग लगा लिया। आप पॉकेट और कंप्लीट पे डबल स्टिचिंग करिए, अभी मैं आपको सिंगल ही बता रही हूँ। ये हुआ। अब ये जो अस्तर है उसको हमने ऐसे किया, एक दूसरे के साथ रखा और अब अस्तर को भी हमको बॉटम तक स्टिच कर देना। ये इतना ही खुला रहेगा। ये देखिए इस टाइप से ये हुआ हमारा अस्तर स्टिच एक साथ पे। अब सेम टू सेम मैंने साइड वाला कर दिया, दूसरा साइड, और ये मैं पहले अस्तर को फोल्ड कर लूँगी। 1 इंच की मार्जिन से मेरे को अस्तर फोल्ड कर लेना है। ये हो गया हमारा अस्तर फोल्ड। ये देखिए कितने अच्छे से फिनिशिंग से हो गया है। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। ये देखिए इसमें प्रेस लगा लूँगी तो बहुत अच्छा हो जाएगा। और ये हमारा जो है पॉकेट्स हैं, आप देख लीजिए कितने अच्छे से पॉकेट्स भी लग गई हैं एकदम फिनिशिंग के साथ। सेम टू सेम हमारा दूसरा पार्ट है, उसमें भी ये देखिए पॉकेट्स लग गई हैं। एंड ये हमारा ड्रेस रेडी।
मेरी छोटी वाली सिस्टर ने ये ड्रेस को पहना है। अब आप देखिए इसमें कितना अच्छा लुक आ रहा है और इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट बहुत अच्छी लग रही है। इसके ऊपर हमने एक बेल्ट लगा लिया है जिससे कि ड्रेस और अच्छा लग रहा है। अब आप कमेंट करके मुझे बताएंगे कि आपको ये ड्रेस कैसा लग रहा है। चलिए फटाफट से कमेंट कीजिए and thank you so much for watching.